हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका D Saraswati academy YouTube channel में। आज का प्रश्न इतिहास क्लास टेंथ के एक चैप्टर यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय से है। प्रश्न उत्तर जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। प्रश्न है, फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान का भाव पैदा करने के लिए फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने क्या कदम उठाए? इसका उत्तर है, फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान का भाव पैदा करने के लिए फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने कई महत्वपूर्ण कदम उठाए जो निम्नलिखित हैं। पहला पॉइंट है, ला पैट्री यानी पितृभूमि और ले सिटीजन यानी नागरिक जैसे विचारों ने एक संयुक्त समुदाय के विचार पर बल दिया। दूसरा पॉइंट है, सबको एक संविधान के अंतर्गत एक समान अधिकार प्राप्त थे। तीसरा पॉइंट है, राजवादी प्रतीक के स्थान पर एक नया झंडा अपनाया गया जो समानता, स्वतंत्रता और भ्रातृत्व का प्रतीक था। चौथा पॉइंट है, समान कानून और समान शिक्षा प्रणाली लागू की गई ताकि सभी नागरिकों में एकता का भाव बने। पांचवा पॉइंट है, सभी क्षेत्रों में फ्रेंच भाषा को अनिवार्य कर दिया गया जिससे सभी लोग एक ही भाषा में संवाद कर सकें और एकता महसूस कर सकें। छठा पॉइंट है, स्टेट जनरल का चुनाव सक्रिय नागरिकों के समूह द्वारा किया जाने लगा और इसका नया नाम नेशनल असेंबली रखा गया। सातवां पॉइंट है, आंतरिक आयात निर्यात शुल्क समाप्त किए गए और भार तथा नापने की एक ही मानक लागू की गई। आठवां पॉइंट है, नई स्तुतियां रची गई, शपथ ली गई, शहीदों का गुणगान हुआ और यह सब राष्ट्र और एकता के नाम पर हुआ। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो जरूर शेयर करना।